अच्छा जी भाई, अब आप ऐसे कीजिए, क्वेश्चन नंबर ना ट्वेंटी ओपन करें, शाबाश। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ओपन कर लें, शाबाश जी। कॉन्सेप्ट बिल्डिंग क्वेश्चन कर लिए बच्चों ओपन? अच्छा जी इधर देखें भाई, हेलो और मेरे मासूम दोस्तों इधर देखो, रिक्वायरमेंट पढ़ें। अच्छा कुछ कुछ बातें कल के लिए रख लेना, कल भी इंशाल्लाह लेक्चर होगा, कल के लिए बचा लें कुछ बातें। इधर देखें, कहता है prepare asset account, accumulated depreciation का अकाउंट एंड और क्या बच्चों, डिस्पोजल। भाई एसेट को बेच भी तो सकते हैं ना, एसेट हमारे पास है, एसेट बिक भी तो सकता है ना। अब वो वाली बातें आ गई हैं। क्या था, as on thirty first December two thousand eighteen rate of depreciation is ten percent straight line method. हम ऐसे करेंगे, अभी पहले आपको ना क्वेश्चन करवा दिया दो तीन सालों वाला स्ट्रेट लाइन के करवाए, फिर अभी रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड हमने किया, ऐसे ही है सर। अब हम डिस्पोजल लेके आएंगे पहले स्ट्रेट लाइन मेथड में, फिर उसकी इंशाल्लाह की दो चार सवाल करने के बाद रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड में वापस चले जाएंगे। सही है सर जी? लें सर, पढ़ें जी क्वेश्चन नंबर जी ट्वेंटी। कहता following account balances are appearing on account balances का मतलब है ये ओपनिंग बैलेंस है। क्या है बच्चों? लिखो लिखो लिखो, B slash D brought down, opening है ना भाई, डरना नहीं है। देखो कोई नई चीज आ गई ना, पुराने कॉन्सेप्ट तो वैसे ही रहने हैं। हम ऐसा फॉर्मेट कोई तैयार कर लेते हैं कि जी आज डिस्पोजल है, लेकिन पहले हम सारा क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे बगैर डिस्पोजल के, एंड पे डिस्पोजल का इंपैक्ट ले लेंगे। और बात समझ रहे हो? ताकि अगर आठ दस नंबर का सवाल है, अगर कोई चीज़ नहीं आती तो बेसिक से ही हम इंशाल्लाह अपने पाँच छः नंबर ले लेंगे। और बात समझ आई कि नहीं? चलें बनाए अकाउंट्स बनाए, शाबाश, अकाउंट्स बनाए, बनाओ जी बनाओ, अकाउंट्स बनाओ, शाबाश शाबाश शाबाश। भाई देखो ना, एसेट का अकाउंट तो वैसे ही बनना जैसे पहले बनता था, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का अकाउंट वैसे ही बनना जैसे पहले बनता था। इधर नीचे आके देखेंगे ना, कहता है ये डिस्पोजल है, ए, एक एसेट डिस्पोज हुआ, एक अकाउंट डिस्पोजल का बना लें। कितने बच्चों? एक बना लें बस, एक एक अकाउंट डिस्पोजल का बना लो। तीन अकाउंट बनने हैं जी। ऐसे कंजू, कंजूसी नहीं करनी अकाउंट बनाते उधर, ऐसे खुले खुले जरा, खुले डुल्ले हैं। नहीं नहीं, एक पेज पे एक, इतना भी नहीं। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है भाई।
आज ऑनलाइन वाले बड़े खुश होंगे, वजह बताओ भला। उन्होंने जब देखना आ हा हा हा। वो तो वै, वो तो वैसे भी जो टाइम दिया जाता है ना जिसमें हम कहते हैं चले आप करें, वो तो उसको भी आगे करते हैं पाँच दस मिनट, ऐसे होता है ना जी। वो कहते हैं टाइम से हो रहा है, बड़ा बेहतरीन है, एंड पे जाके मैं खुद प्रैक्टिस करूंगा, एंड आता ही नहीं है, द एंड हो जाता है फिर। अच्छा एसेट का नाम रख लो कुछ,
प्लांट रख दिया सर।
प्लांट रख लें जी, प्लांट भाई सुबह से प्लांट प्लांट कर रहे हैं। लें सर डेबिट और सर जी क्रेडिट। इसके सामने क्या बनाए बच्चों, एक्यूमुलेटेड जी मेरे भाई, इधर डेबिट और इधर सर जी क्रेडिट। सर इधर जरा खुला डुल्ला सा करके क्या बना लें जी, एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का अकाउंट सामने बन गया। हुज़ैफा बस कर दे, दोनों बतूनी एक ही जगह बैठ गए हो जी। जी जी इधर आ गया जी डिस्पोजल, इधर क्या आया, और ये नुक्कड़ पे आ गई क्या बच्चों, डेप्रिसिएशन एक्सपेंस जी की वर्किंग। डस्टर मेरे भाई। अच्छा एक ही साल है, मजे की बात ये है। और ये साल कौन सा है भाई? काजी बताओ इन दोनों में से कौन ज्यादा बातें करता है? हैं? ये या ये? ये वाला, ये जीत गया भाई, जीत गया। नहीं तुम्हें उसके लेवल का नहीं पता अभी, उसका अपना मुकाम है जी। जी एसेट का अकाउंट जी, एसेट का अकाउंट जी, ओपनिंग कितना जी, फर्स्ट जैन बोलो शाबाश 18, ओपनिंग बैलेंस कितना जी, सर कॉन्ट्रा जल्दी। भाई देखो ना, पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव, ये एक नंबर तो आ सकता है ना जी। यहाँ डिस्पोजल को देखे परेशान हो जाना है अब। लें सर, लें सर जी, ये तो हो गया। आप क्या करें जी, आप क्या करें बच्चों जी, एडिशन जी, डेट ऑफ परचेज जी। बच्चों एडिशन दो हैं, कितनी है जी, एक है जी फर्स्ट मार्च एटीन पे, एक है जी फर्स्ट जून एटीन पे। इनको पोस्ट कर दूं मैं? जनरल एंट्री बताओ भाई। एसेट, अ, हमने प्लांट इसका नाम रख दिया ना, प्लांट डेबिट कैश या bank credit. Sir point five, point five इसकी पोस्टिंग के हो जाएंगे जी। अ, अमाउंट कितनी सर जी, फर्स्ट सर जी, नेक्स्ट सर जी, अ, प्लांट डेबिट फर्स्ट और कैश क्रेडिट। ओके सर जी, एक साल पूरा। आगे है डिस्पोजल। हम क्वेश्चन को ना अभी फिलहाल बगैर डिस्पोजल के सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ये कर लिया इधर तक हमने। सर आप मुझे बताएं, आप मुझे बताओ बच्चों, इधर देखो, ऑन एडिशन क्या बच्चों, इसमें डेप्रिसिएशन निकाल सकते हो? अब हमने डेप्रिसिएशन निकालनी है ना जी, थर्टी थाउजेंड रेट दिया हुआ है, हाँ जी, मल्टीप्लाई बाय बोले फर्स्ट मार्च का मतलब दस बटा बारह। नेक्स्ट जी
Plus fifty thousand ten percent.
Multiply by ten percent multiply by
Seven by twelve.
June है ना, तो बच्चों कितना बनेगा सेवन बाय ट्वेल्व जी,
Five four one seven.
Five four five four one seven sir. भाई इधर तक बात समझ आई? अच्छा जी, ये हो गया बच्चों एडिशन, ये, ये हो गया ना, इस पर डेप्रिसिएशन आ गई। अच्छा आप मेरी बात सुनिएगा जरा मुतवज्जे होके। आप जब इधर देखें ना, अब आप इधर देखें जरा, On opening asset straight line method, cost है ना, कॉस्ट पे रेट लग जाएगा। लेकिन हमने ऑन ओपनिंग एसेट्स, ये जो हमारे पास हैं, इनमें वो वाले एसेट्स हैं जो कि पूरे बारह महीने इस्तेमाल होंगे। हमने एक ऐसा फॉर्मेट सेट करना है, इधर हम वो वाले एसेट्स लिखें जो कि पूरा, पूरे बारह महीने हमारे पास रहें, इस्तेमाल हों। ऐसे ही है सर जी, ताकि हमें बटे शटे करने की जरूरत ना पड़े। वो ऐसे ही है। अच्छा, आपके पास ना जी आ, तीन गाड़ियां हैं फॉर एग्जांपल, कितनी सर? एक की प्राइस है जी फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पे, खैर प्रैक्टिकल और लॉजिकल तो मिसाल नहीं है, वैसे समझाने के लिए, एक की प्राइस है पचास रुपए, कितनी? फॉर एग्जांपल जी पचास रुपए, हंसना नहीं है वैसी, पचास रुपए, कितनी? पचास रुपए। कॉस्ट है, क्या है बच्चों? सर जी हमारा ईयर है जी 2023, क्या है बच्चों? हमारे पास एक गाड़ी थी जी जो हमें तंग कर रही थी, हमने कहा जी इसको डिस्पोज कर देना, इसे जान छुड़वानी है। वो गाड़ी हमने डिस्पोज कर दी जी 30 जून पे आके, 30 जून 2023 पे। कब बच्चों? अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, अब मुझे आपने बताना है जरा, इधर इधर जरा देखना है। अगर मैं 150 मल्टीप्लाई बाय फॉर एग्जांपल 10% डेप्रिसिएशन का रेट है, उस पर 10% लगा दूं, तो भैया मैं जो डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करूंगा, मैंने तो पूरे साल की डेप्रिसिएशन कैलकुलेट कर दी तीनों गाड़ियों पे, हालांकि दो गाड़ियां पूरे 12 महीने हमारे पास रहीं और एक गड्डी 6 महीने हमारे पास रही। इसका मतलब हमने डेप्रिसिएशन गलत कैलकुलेट की ना, यानी इस तरह मैं कह दूं दो पे सही कैलकुलेट की, एक पे गलत। तो क्या करना चाहिए, आप मुझे मशवरा दें शाबाश। हम फिर अच्छा डिस्पोजल माइनस कर दी मैंने, अच्छा मैंने कर दी फॉर एग्जांपल जी 150 मैंने पचास रुपए माइनस कर दिए, फिर क्या करूं अब? है अब बस खत्म, अब इस पे डेप्रिशिएट, बस इस पचास पे छह महीने की तो डेप्रिसिएशन आनी चाहिए ना, कि नहीं आनी? आनी चाहिए भाई, आनी चाहिए ना। अच्छा फिर हम ऐसे करते हैं, कैसे? ये फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल इस पचास को जो इधर से निकाला ना, ये कहता मुझे क्यों निकाला, हमने कहा हरकतों की वजह से। अच्छा इधर आए ऑन डिस्पोजल, आप इस बात से तो सहमत है ना कि इस पचास को डेप्रिशिएट करना है लेकिन छह बटा बारह करना है। ए ये फॉर एग्जांपल मल्टीप्लाई बाय, इस बात से तो एग्री है ना, और इधर जो बचा फिर सब पे दस परसेंट लगा दीजिएगा, एग्री इस बात से। अब आपके पास एक दो मिनट है, आप जल्दी से इस सवाल में मुझे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट कर दें
Twenty six thousand.
जी। सबको करने दें, सबको करने दें भाई जी, सब बच्चे कर लें। मैंने आपको हिंट दिया है, बाकी आपने करना खुद है। तो यार ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा, गलत करोगे ना, करो गलत करो, शाबाश करो तो सही ना, सवाल तो करो अपने हाथ से।
अच्छा, बहुत सारे बच्चों को समझ सारी आती है, सिर्फ ये कॉन्फिडेंस नहीं होता कि मैं अपने हाथ से क्वेश्चन कर सकता हूँ। भाई क्वेश्चन करो, ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, गलत होगा ना। इसलिए तो कहता हूँ क्लास में क्वेश्चन करो, क्लास में क्वेश्चन करो, क्लास में क्वेश्चन करो। क्लास में करोगे तो घर में जाके कॉन्फिडेंस पैदा होगा। अगर आप ये कहें ना मैंने क्लास में नहीं करना घर में करूंगा तो नहीं होना फिर। और क्लास और होमवर्क में भी क्लास वाले सवाल ही होते हैं ज्यादा, बस वही करने होते हैं आपने। हाँ मेरे भाई क्या हालात हैं, कर रहे हो? जी जी मेरे भाई हो रहा है भाईजान? जी बच्चों इधर से हालात ठीक हैं, हो रहा है क्वेश्चन भाईजान? शाबाश शाबाश शाबाश। जी बच्चों ठीक है ना? अच्छा जी, अच्छा अब जरा मुतवज्जे होइएगा प्लीज, इधर देखिएगा बच्चों, इधर देखिएगा, इधर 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 इधर, ओ बच्चों इधर। ये है डिस्पोजल। क्या है बच्चों? आपने डिस्पोजल में ना पहली बात मान के चलना है बस बात, आपने डिस्पोजल में सबसे पहले ये देखना है ये एसेट जो है हमारे वाले, पहली बात क्या देखनी है, सुनना गौर से, हमारे वाले साल में कितनी देर रहा, क्या देखना है? ये डिस्पोजल की कॉस्ट कितनी है भाई? फोर्टी थाउजेंड। कितनी मेरे भाई? चालीस हजार। ये एसेट हमारे वाले साल में कितनी देर रहा, कितनी देर रहा बच्चों? इस पे डेप्रिसिएशन छह महीने की आनी चाहिए। सबसे पहले ये देखना, बाकी बातें बात की हैं बाद में देखेंगे। इसका मतलब है ऑन ओपनिंग एसेट्स मुझे बताएं, इसमें से ना आपने करना है बच्चों लेस डिस्पोजल। अच्छा ये स्ट्रेट लाइन मेथड है, इधर भी इनकी क्या आनी है बच्चों और इसकी भी क्या आनी है बच्चों, और इधर से जो आपने निकालना है ना इसको नीचे लेके आना है ऑन डिस्पोजल। मुझे बताएं ओपनिंग एसेट्स की कॉस्ट कितनी है
तीन लाख।
भाई? ओपनिंग एसेट ये है, आप दो हज़ार अठारह की कैलकुलेशन कर रहे हैं, ओपनिंग एसेट्स कितने हैं? तीन लाख। डिस्पोजल की कॉस्ट कितनी है? कितनी बच्चों?
चालीस।
माइनस मल्टीप्लाई बाय कितना?
Twenty six thousand.
ट्वेंटी।
Six thousand.
जो आपने डिस्पोजल की कॉस्ट इधर से निकाली, स्ट्रेट लाइन मेथड है, उसको डेप्रिशिएट तो करना है ना, तो फिर इधर से क्यों निकाला अगर डेप्रिशिएट करना है? वो पूरा साल नहीं होना
छः महीने।
भैया, इधर आएंगे आप, एज इट इज इधर लिख देंगे आप और सिक्स बाई ट्वेल्व करेंगे।
Six by
बताएं जी
two thousand.
Sir,
Three three four one seven.
Four one seven. ये आपकी क्या आ गई भैया? डेप्रीसिएशन एक्सपेंस आ गया। इसकी एंट्री क्या होती है जी? शाबाश शाबाश, बोलना है भाई, बोलना है। Depreciation expense debit accumulated depreciation. Sir जी भाई,
Thirty three four one seven ही आता है सर। सही है।
ओके, वो इस वजह से शायद लग रहा होगा आपको। वर्किंग नंबर, ओके सर जी। अच्छा, आ, आ, इधर मेरी बात सुनना, क्लोज कर देता हूं मैं, फिर क्लोज कर देना।
Disposal
ओ डिस्पोजल भी है, डिस्पोजल भी है। क्या है बच्चों, इधर तक बात समझ आती है आपको? अच्छा, अब मेरी ना बात गौर से सुननी है जरा। ये एसेट का अकाउंट किस पे बन रहा है? इस अकाउंट में अगर कोई चीज आनी है तो कॉस्ट पे, जानी है तो आनियां भी कॉस्ट पे, जानियां भी कॉस्ट पे, आनियां जानियां कॉस्ट पे। ओके बच्चों, ओके भाई। हाँ, लेकिन एसेट का अकाउंट कम भी तो हो रहा है ना, तो उसकी कमी ये वाला अकाउंट, ये वाला अकाउंट बताता है जी एसेट इतने से कम हो रहा है, यानी ये रेंट के ऊपर आके डेप्रिसिएशन की वजह से। वो ऐसे ही है, वो ऐसे ही है मेरे भाई। अच्छा, अब इधर, इधर देखना बच्चे, इधर देखना, आपके पास ना एक एसेट है, क्या है वो? जिस तरह मैंने एग्जांपल दी थी, मैंने कहा जी पचास रुपए का एसेट है, कितने का आपने खरीदा था? कोई पांच साल पहले। कितने साल पहले? इधर ओ भाई, इधर गुड्डू, इधर आपने खरीदा था पचास का एसेट, कितने साल पहले? पांच साल पहले। कितने साल पहले? इतने का। अच्छा जी सर, अब आपने पांच साल के बाद इस एसेट को बेचना है, क्या करना है? बेचना है। Asset for example, for example, for example asset बिका जी तीस रुपए का, कितने का? अब आप कहेंगे बीस रुपए का लॉस आ गया, ये गलत है।
ये गलत है। क्या है बच्चों? आपने पांच साल इस एसेट से फायदा उठाया, आपने इस्तेमाल करके इस एसेट से फायदा उठाया, आज ये asset for example, for example थोड़ा थोड़ा कम भी तो हुआ होगा ना, थोड़ा थोड़ा क्या हुआ होगा जी, थ्रू डेप्रिसिएशन। थ्रू क्या बच्चों? याद रखना बच्चों, कभी भी आप एसेट जितने का बिकता है उसे कहते हैं sale proceeds, net sale proceeds. क्या कहते हैं उसे? हो सकता है एसेट को बेचने में खर्चा भी आया हो। आपको याद है मैंने रेसिडुअल, हमने रेसिडुअल वैल्यू में बड़ी डिटेल गुफ्तगू की थी। हमने कहा था जी इसमें से आपने की खर्चा होगा उसको माइनस भी करना है, वो जरा रिवाइज कर लीजिएगा घर जाके आप। अच्छा जी बच्चों, ये गलत है। क्या है ये जो आप इधर है ना, इतने का एसेट था, इतना पैसे मिले, ये लॉस है, ये गलत है। ये क्या है बच्चों? असल में तो आपने एसेट से फायदा भी उठाया है। क्या किया है बच्चों? फायदा उठाया। फायदा उठाया पच्चीस रुपए का, कितने का? यानी इस पर डेप्रिसिएशन चार्ज की ना आपने, इसको इस्तेमाल किया, इस्तेमाल किया, इस्तेमाल किया। ये हकीकतन क्या बच्चों कहें, हकीकतन ये एसेट की वैल्यू इतनी है। आज बिका कितने का भाई? अगर आपकी चीज जो है वो 25 की है, बिकी 30 की है, 5 का तो प्रॉफिट और लॉस गेन होना चाहिए। क्या होना चाहिए बच्चों? ये मेरी बात समझे हैं या नहीं? और बात समझे हो? आपने एक आम आदमी जो होता है ना, ले मैन जिसे आप कहते हैं, वो इस तरह कहता है जी कि मैंने चीज आज से 5 साल पहले 50 की ली थी, आज मैंने 20 की बेची है, 30 का नुकसान हो गया, या 30 की बेची है तो 20 का नुकसान हुआ। एक पढ़ा लिखा आप जैसा माशाल्लाह बंदा तो ऐसी बातें नहीं करेगा, जेब नहीं देती उसको। आप कहेंगे मैंने 5 साल पहले एक एसेट लिया था, मैंने उसे खूब इस्तेमाल किया। क्या किया? उसकी वैल्यू कम होती रही, कम होती रही, कम होती रही। आज किताबों में उस एसेट की वैल्यू कितनी है? 25 रुपए। कितनी बच्चों? 25 रुपए। कितनी बच्चों? ये 25 आया कैसे होगा? ये थोड़ा सा इस पे गुफ्तगू कर लें हम थोड़ी सी। ये देखो, कॉस्ट एसेट की कितनी थी? इस्तेमाल किया आपने, इस्तेमाल किया, इस्तेमाल किया, इस्तेमाल करने को कहते हैं। आपने किताबों में, इस किताबों में क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन पड़ी हुई है, कितने की? और आपने पढ़ा था ना, कॉस्ट में से क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन माइनस करो तो बुक वैल्यू आती है। ये ऐसे आया ये 25। ये 25 ये वाले के साथ कंपैरिजन करना ठीक है या कॉस्ट के साथ कंपैरिजन करना ठीक है? क्या ख्याल है आपका? जितने का एसेट आज किताबों में पड़ा हुआ है, 50 का तो पड़ा ही नहीं है भाई।
अच्छा, इसका मतलब ये हुआ आपने एक एसेट का अकाउंट बनाया होगा, एक एसेट की यादों का अकाउंट बनाया होगा, यानी क्यूमुलेटिव डेप्रीसिएशन का। किसका बच्चों? ये एसेट इतने का है। इसकी एग्जांपल ऐसे है, चलो बाद में देता हूं लिंक करके। इधर तक बात समझ आई? इधर तक बात समझ आई? अच्छा, जब आपने एसेट खरीदा, आपने किस अकाउंट को बढ़ाया बताएं शाबाश? एसेट। अब जब एसेट की जानियां हैं, जाने का वक्त आया, इस अकाउंट को कम करेंगे कॉस्ट से।
यस सर।
किस से?
कॉस्ट से।
पहली बात, पहली बात क्या बच्चों बोलो शाबाश। जब अच्छा, अब आपने ना, मैं, मैं पहली बात बोलूंगा, दूसरी आपने जवाब देनी है। जब एसेट नवा नवा आया था हमारे पास, हमने इसे रिकॉर्ड किया था किताबों में, एसेट को कॉस्ट पे, डेबिट साइड, एसेट के नीचे डेबिट बढ़ना डेबिट। अब जब कम करेंगे तो,
उतने से निकाल देंगे।
अब जब कम करेंगे तो एसेट के अकाउंट से इसकी कॉस्ट निकलेगी। क्या होगी बच्चों? निकलेगी बच्चों कॉस्ट, कॉस्ट निकलेगी भाई।
यस सर।
ये लें सर, ये आई के आपने अपनी किताब में बड़ा बेहतरीन तरीके से ना स्टेप्स बनवाए हैं इसके। क्या किए हैं? कहता हम डेबिट कर देंगे किसको बच्चों? वो, अच्छा अभी आपने ना बस ऐ-, ऐसे पढ़ना है, अभी एक साइड पढ़नी है दूसरी नहीं। आप क्रेडिट कर देंगे किसको बच्चों? एसेट के अकाउंट को। किसको बच्चों? एसेट के अकाउंट को क्या कर दोगे? क्रेडिट कर दोगे। क्या कर दोगे बच्चों? और साथ में ये डिस्पोजल नजर आ रहा है आपको, इससे क्या कर दोगे? डेबिट। कुछ डेबिट भी तो होना है ना, क्या होना है बच्चों? मुझे बताएं एसेट की कॉस्ट कितनी है? ये पहला स्टेप है। क्या है बच्चों? पहला स्टेप क्या है बच्चों बताओ शाबाश। एसेट की कॉस्ट कितनी है जी? इधर इधर प्लांट क्रेडिट
Disposal debit.
और डिस्पोजल का अकाउंट आपने बनाना है, वो वाला अकाउंट क्या हो जाएगा?
Debit.
ये डिस्पोजल का अकाउंट बनेगा जब एसेट बिकेगा। अच्छा डिस-, सर डिस्पोजल के अकाउंट की नेचर बताएं क्या है? डिस्पोजल के अकाउंट की कोई नेचर नहीं है, ये दूसरों को देख के चलता है। प्लांट क्रेडिट,
Disposal debit.
सर इसकी एंट्री जरा भरपूर तरीके से समझाएं, पहले पोस्टिंग सीख लें, एंट्री भी इंशाल्लाह सिखाते हैं आपको, एंट्री आप खुद कर लेंगे जी, मैं, मैं, मैं करवाऊंगा इंशाल्लाह जी। ये हो गया बच्चों क्रेडिट। तारीख क्या है भाई?
Thirty June.
क्या सर जी?
अठारह।
इधर जी क्या? ओके सर। अच्छा बच्चों इधर देखो, कादी इधर देखो भाई, प्लांट क्रेडिट, तो रेफरेंस में क्या आएगा?
Disposal debit.
इधर बताओ, ये है जी स्टेप नंबर वन। क्या है बच्चों? ये है जी स्टेप नंबर वन। जी आ रहे आ रहे, तसल्ली से, तसल्ली से, कोई मसला नहीं, जल्दी है ही नहीं हमें, आराम से। स्टेप नंबर वन जी हो गया भाई। सर आपने अभी कहा एसेट, ये कॉस्ट थी ना, ये एसेट की क्या थी? एसेट को कॉस्ट के साथ कंपेयर नहीं करना, लेकिन क्या उसका नाम है बुक वैल्यू से करना है। आपने कॉस्ट निकाल के बस, अब क्या करूं मैं? असल में तो मैंने बुक वैल्यू तक आना है ना। जब एसेट हमने नया लिया था, हमने एसेट की कॉस्ट को क्या कर दिया था, बढ़ाया, यानी एसेट बढ़ गया। अब जब कम करेंगे तो क्रेडिट कर देंगे। दूसरी बात, जैसे जैसे एसेट इस्तेमाल होता रहा होता रहा, हमने कॉन्ट्रा एसेट अकाउंट को क्या किया था, बहुत अच्छे, बढ़ाया था। क्या किया था? जैसे जैसे हमने इस्तेमाल करते रहे, डेप्रिसिएशन को इधर रिकॉर्ड करते रहे, रिकॉर्ड करते रहे, रिकॉर्ड करते रहे, कॉन्ट्रा एसेट बढ़ता रहा, बढ़ता रहा, बढ़ता रहा। ऐसे ही था ना कॉन्ट्रा एसेट ना, बढ़ने का मतलब है क्रेडिट होना, वो, वो कॉन्ट्रा उल्टा उल्टा बढ़ता रहा। अब जब एसेट की जानियां हैं, आनियों पर ये क्रेडिट होता है। अब जब एसेट की जानियां हैं, ये वाला अकाउंट क्या होगा?
डेबिट होगा।
बड़ी सिंपल सी बात है, एसेट की नेचर डेबिट है, आनियां डेबिट, जानियां, ये कॉन्ट्रा एसेट है, उल्टा एसेट से आनियां क्रेडिट, जानियां डेबिट। इस अकाउंट की भी अपनी कोई हैसियत नहीं है, ये एसेट की वजह से बनता है। और बात समझ आई है? बात समझ आई भाई? और भाई ये बात समझ आई है भाई? जब आपके पास एसेट ही नहीं रहा तो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन किताबों में रहनी चाहिए। एक बंदा आपकी जिंदगी में है, जब वो बंदा चला गया उसकी यादें, अ, जिंदगी में रहनी चाहिए। उठा के बाहर फेंको ऐसे जी, उस बंदे को भी छोड़ के वो यादों को भी ताड़ पाट जी इधर आ जाओ भाई। भाई ये समझ आई बात? एक एसेट हमारे पास नहीं है, उसका कॉन्ट्रा हमारे पास रहना चाहिए। और भाई बात समझ आई है सर? अब मुझे आपने बताना है जी जी अच्छा, अब मुझे आपने बताना है भाई, इस कॉन्ट्रा एसेट अकाउंट को अब हमें क्या करना पड़ेगा? कम करना पड़ेगा। जैसे हमने एसेट को कम किया ना, अगर मैं कम नहीं करूंगा मैं बुक वैल्यू नहीं निकाल सकूंगा। जब मैंने एसेट को कम कर दिया, अब मुझे कॉन्ट्रा को भी क्या करना पड़ेगा? एसेट को कम करने का मतलब क्रेडिट करना, कॉन्ट्रा को कम करने का मतलब डेबिट करना। एग्री? एग्री करके भाई आप सर लें सर। लेकिन अब मसला ये है, हमने ये देखना है ये एसेट ये बंदा कितनी देर हमारे साथ रहा। ऐसे ही है ना, अब साल देखो कितने हैं, क्या है बच्चों, बहुत तवज्जो से, बहुत तवज्जो से सर, आज तक जी मेरे भाई, आज तक, आज तक, क्योंकि आपने डिस्पोजल पे डेप्रिसिएशन ले ली है ना छह महीनों की, किताबों में छह महीनों की डेप्रिसिएशन हमारे वाले साल की इधर पड़ी हुई है सर। अब आप इधर आए, ये क्या है बच्चों, तीस जून 2018 पे एसेट क्या कर दिया, बेच दिया। ये एसेट आया कब था? फर्स्ट अक्टूबर 15 पे, यानी 15 में कितने महीने? अक्टूबर नवंबर, टाइमलाइन बनाते हैं बच्चों, टाइमलाइन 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 गुड्डू टाइमलाइन। जी सर, एसेट आया कब था बोलें? यानी पहला साल इधर 15 में खत्म हुआ ना एसेट का, ये, ये इकतीस दिसंबर ईयर एंड है। फिर बच्चों 16, फिर बच्चों क्या, फिर क्या सर जी 18। मुझे ये बता दें आप, ये एसेट आया कब? तकरीबन इधर ऐसे ही है सर जी, कितने महीने रेलेवेंट है इधर सर? अच्छा, इसको ऐसे करते हैं ना, तीन महीनों का मतलब हम तो साल में वर्किंग करते हैं ना, तीन बटा बारह, इधर बच्चों पूरा साल बारह बटा बारह, चलो इधर बच्चों सर जी अठारह में बताएं, इसका मतलब है जी ये दो साल पूरे, वन प्लस वन दो साल पूरे ना। आज मैं जरा इस तरह बयान कर रहा हूं, फिर डायरेक्ट किया करेंगे। और इसका मतलब है जी तीन बटा बारह प्लस बच्चों ये छह बटा बारह, सर जी टोटल कितना बना? ओके सर जी two point seven five sir, two point seven five sir. Step number two disposal में थोड़ा मुश्किल हुआ करेगा। क्या हुआ करेगा? थोड़ा सा, बाकी, बाकी तो कुछ भी नहीं है, एसेट को किताबों से बाहर निकाल दो। हाँ, यादों को जब किताबों से बाहर निकालने के तो मसला होगा ना एक दफा, तो थोड़ा, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा टाइम लगेगा। Two point seven five years आगे, क्या आगे बच्चों? अब, अब, अब इधर देखो बच्चों, इधर देखो, मैं इधर आऊंगा। स्टेप नंबर टू थोड़ा मुश्किल हुआ करेगा, बोलो जरा दो तीन दफा। स्टेप नंबर टू, यादों को बा-, किताबों से बाहर निकालना मुश्किल, यादों को किताबों से बाहर निकालना मुश्किल, यादों को किताबों से बाहर निकालना, हाँ ये, ये थोड़ा सा टाइम लगेगा सर, लेकिन सही हो जाएगा इंशाल्लाह, अच्छा हो गया बल्कि। Working number two, calculation of accumulated, और किस चीज, डिस्पोजल की, किसकी बच्चों? डिस्पोजल की। और सही है ना भाई? अच्छा, जिस, अच्छा आपको वो सिखाया था फॉर्मूला, सिखाया था ना, क्या बोला, क्या बोला? अगर एक साल का फॉर्मूला आपको लगाना आता है तो मल्टीप्लाई जितने सालों का चाहिए उतने से मल्टी।
का दस
जी इधर देखो भाई, एसेट की कॉस्ट कितनी है, मल्टीप्लाई है Sir
forty thousand. Ten percent. Multiply by two point Seven five.
ये मेरे भाई आपने ध्यान से कैलकुलेट करना है। ये बताएं जी,
ग्यारह
ग्यारह हजार कितना बच्चों?
क्यों
सर ये होगा आपका स्टेप नंबर टू का जवाब। किसका जवाब?
स्टेप नंबर टू का
पहले स्टेप में क्या था जी, एसेट को किताबों से बाहर निकाल लें, फिर दूसरे स्टेप में उसकी यादों को किताबों से बाहर निकाल लें। जी अब इधर देखो, जब यादों को कॉन्ट्रा एसेट को बाहर निकाल लेंगे तो क्या करना पड़ेगा?
अब उसकी याद डेबिट हो जाएगा accumulated depreciation.
Debit, debit करना पड़ेगा ना, एसेट को क्रेडिट किया था। इस, इसको क्या करो भाई?
Accumulated depreciation debit, disposal credit,
accumulated depreciation credit. अच्छा असल में ना अब आप दो काम इकट्ठे कर रहे हैं ना, जनरल एंट्री दोनों की साथ साथ, और डिस्पोजल क्या बच्चों?
credit हो जाएगा।
सर आप इधर दिखाएं रेट तीस
रेफरेंस accumulated
लें सर, इधर जी
Eighty six
sir, इधर इधर accumulated depreciation debit disposal
credit
sir जी, और इधर डिस्पोजल क्रेडिट जिधर अमाउंट आती है, और सर इधर शाबाश।
accumulated depreciation. यादों को बाहर निकाल।
इस पे थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी भाई।
क्यों गया
स्टेप नंबर टू पे, किस पे भाई? आगे तो बच्चों वाले काम है। ये जी स्टेप नंबर टू, ये जी स्टेप नंबर मेरे भाई two. Done sir,
D L cash
done sir, done sir. इधर देखें, अब ना ये स्टेप्स पढ़ लें जरा। में डिस्पोजल की भी मुख्तलिफ किस्में हैं। अभी हम सादा वाला डिस्पोजल पढ़ रहे हैं ना, कहता वी शैल डेबिटेड द कौन से वाला अकाउंट। अच्छा आपने डिस्पोजल को नहीं देखना, ये जो मैंने येलो से हाईलाइट किया इसको देखें। क्रेडिट किसको करना है पहले स्टेप में, दूसरा खुद ही डेबिट हो जाएगा डिस्पोजल, उसको नहीं देखना, उसकी नेचर ही कोई नहीं है। जब हम जनरल एंट्री करेंगे ना उसमें हम इसको वैसे ही गायब कर देंगे डिस्पोजल को, पहले पूरी करूंगा फिर गायब कर दूंगा, बताऊंगा कैसे। दूसरे स्टेप में यादों को किताबों से बाहर निकालें, यानी कॉन्ट्रा एसेट अकाउंट को, उसको जब बढ़ाया था क्रेडिट किया था, कम करेंगे तो डेबिटेड द, और दूसरा खुद क्रेडिट हो जाएगा डिस्पोजल। अब आपके पास असल में ना बुक वैल्यू आ गई है। क्या आ गई है बच्चों? बुक वैल्यू आ गई है। क्या आ गई है? अब इसका कंपैरिजन किसके साथ आपको करना चाहिए? जितने पैसे मिले आपको। क्या हुआ बच्चों? कहता तीसरा स्टेप है वी शैल डेबिटेड। जब पैसे आते हैं, जब पैसे आते हैं तो भैया एसेट बढ़ता है ना, कैश, कैश डेबिट। सर कितने पैसे आए बताएं? ट्वेल्व थाउजेंड। इस कैश अपने अकाउंट में डेबिट, कैश डेबिट, और डिस्पोजल, हर किसी का इंपैक्ट ना डिस्पोजल के अकाउंट में फेंकना है आपने। Cash debit disposal credit, cash debit disposal जी कितने से, कितने से?
बारह हजार।
सर अच्छा ये तारीख भी ना फिर इस अकाउंट में डिस्पोजल में हम लिखना छोड़ दिया करेंगे, क्योंकि ये सारी एक ही तारीख आ रही होती है इधर बस। सर हाँ हाँ कैश का अकाउंट हम बना नहीं रहे, बस दिमाग में सोच लेना आपने।
रेफरेंस में तो इधर आएगी। कैश।
सर इधर देखें बच्चों,
ओके।
स्टेप नंबर, ठीक है जी, स्टेप नंबर थ्री। अच्छा अब मेरी बात सुने, अभी अब अभी अभी ज्यादा नहीं सोचना, अभी ज्यादा नहीं सोचना, अभी मैं लॉजिकली एक्सप्लेन करूंगा, अभी टाइम है। सिर्फ मुझे ये बता दें, आपको पता है ना अकाउंट्स को बैलेंस कैसे करते हैं।
यस सर।
इधर आ जाएगा फोर्टी थाउजेंड, इधर क्या आ जाएगा
यस सर। नीचे फोर्टी थाउजेंड आएगा। लॉस
टोटल दोनों साइड पे। बताओ कौन सी साइड जीती?
डेबिट
अच्छा इधर ना क्लोजिंग बैलेंस नहीं आता, ये इसकी नेचर थोड़ी मुख्तलिफ है। हमने हमने ना असल में प्रॉफिट या लॉस निकालना होता है ना, गेन या लॉस। वजन किस साइड पे आएगा?
क्रेडिट साइड
कितना?
सत्रह हज़ार।
सत्रह हज़ार सेवेंटीन
Seventy thousand loss on disposal.
इस साइड। आ, आ, अभी नहीं चांद, ये आ जाएगा प्रॉफिट और लॉस। अभी ये ना सोचो, अभी ना सोचो ये लॉस है गेन है, इग्नोर करो इस बात को। क्या करो? इग्नोर करो, इग्नोर करो। मैं मैं समझाता हूँ इंशाल्लाह, मैं समझाता हूँ। बस वजन इस साइड पे आ गया,
Yes sir.
वजन आ गया ना इस साइड पे।
बीवी को और कैश को कंपेयर कर।
अच्छा जी, कल मैं इंशाल्लाह और सवाल करवाऊंगा इसके, आप कॉन्फिडेंस आ जाएगा इंशाल्लाह। ले सर, इधर क्या आ गया जी? सेवनटीन थाउजेंड। क्या आ गया बच्चों? आया सर? इस साइड पे आना चाहिए ना।
यस।
अच्छा अब आप ये सोच रहे होंगे सर जी कि ये लॉस है या गेन है। इधर देखें, मेरी बात सुने, इधर देखो बच्चों, एंट्री पढ़ना सीखें, एंट्री पढ़ना सीखें। इधर देखें, मैं आपको सारी एंट्री रिवाइज करवाता हूं। ये डिस्पोजल के अकाउंट को देखें बच्चों, इधर देखो, डिस्पोजल क्या हो रहा है, प्लांट क्या हो रहा है, ये होता है रेफरेंस का फायदा। डिस्पोजल क्या हो रहा है, accumulated depreciation. Step number two, step number, जब पैसे मिले नेट बेच के एसेट को बारह हजार रुपया, बच्चों डिस्पोजल क्या हो रहा है, कैश क्या हो रहा है, इधर देखो डिस्पोजल क्या हो रहा है, डिस्पोजल क्या हो रहा है, और profit and loss account debit. और एक बात याद रखना, इधर देखो प्रॉफिट और लॉस की भी अपनी कोई नेचर नहीं है। प्रॉफिट या लॉस कैसे आता है, इधर देखो बच्चों, इधर देखो, इधर इधर देखना है आपने। इनकम है, तो बच्चों से बात सुननी है, इनकम है, चीजों को रट्टा नहीं लगाना, कॉन्सेप्चुअली अंडरस्टैंड करना है। ये नहीं कि इस साइड पे आया तो ये है, उस साइड नहीं, अंडरस्टैंड करना लॉजिकली। इनकम है बच्चों सौ रुपए की, एक्सपेंस है बच्चों सेवेंटी के, मुझे बताओ प्रॉफिट आएगा गेन आएगा?
प्रॉफिट थर्टी।
कितने का? इधर देखो, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, जरा तवज्जो से, तवज्जो से जरा फोकस के साथ बैठना है। इनकम की नेचर क्या है? पहले दिन बताया था। एक्सपेंस की नेचर, इसकी अपनी कोई नेचर नहीं है, लेकिन जवाब पॉजिटिव वाला आ रहा है ना, यानी क्रेडिट ज्यादा है ना, तो ये क्रेडिट है।
क्रेडिट
प्रॉफिट क्या होता है बच्चों? इसकी नेचर क्यों? क्योंकि इनकम ज्यादा है इसलिए आ रहा है, इसलिए इसकी नेचर ना इनकम वाली बन जाती है। अगली बात सर, इनकम है मेरे मासूम दोस्तों, इधर इधर ओ भाई इधर, इनकम है कितनी बच्चों?
सत्तर सेवेंटी उलट गया।
सौ कर लो, क्रेडिट नेचर। एक्सपेंस है बच्चों 120 के जी।
डेबिट ट्वेंटी से डेबिट साइड
डेबिट बड़ी है।
आप बताओ ज्यादा क्या है?
डेबिट।
जवाब तो फिर डेबिट वाला आना है, और इससे कहते हैं ये लॉस है, इसलिए इसकी नेचर क्या बनती है?
ट्वेंटी
चूंकि ज्यादा क्या है? डेबिट। ज्यादा क्या है बच्चों? इधर तक बात समझ आई आपको बच्चे? इधर तक बात समझ आई आपको ये वाली? अच्छा अब इधर देखो जरा, इधर देखो बच्चों, इधर देखो, ये आज एक दफा समझा रहा हूं, फिर दोबारा शायद इस तरह समझाने का मौका ना मिले, इतना लॉजिकली जरा देख लेना चीजों को आपने। इधर देखो बच्चों, इधर देखो जरा, अगली बात सुनो, मैं इस एंट्री को समझाने लगा हूं, इस सत्रह हजार वाली को। अब ये, ये पिक्चर क्लियर है ना? अब आपको नहीं पता, बस आपने अंधाधुंध बैलेंस लिख दिया। अब इधर देखो, डिस्पोजल क्या हो रहा है, और मेरे भाई प्रॉफिट और लॉस, इधर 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 हम लिखते प्रॉफिट और लॉस ही हैं, लेकिन मुझे बताओ जब ये डेबिट हो रहा है तो ये क्या होगा? ये लिखो जनरल नोट्स में, शाबाश, लिखो लिखो लिखो, जल्दी लिखो शाबाश। जब प्रॉफिट और लॉस अकाउंट या स्टेटमेंट डेबिट होगी तो इसका मतलब लॉस है।
जब प्रॉफिट
जब प्रॉफिट और लॉस, आप मुझे बताओ ना, इधर एक दफा और देख लो, बस एक दफा, एक दफा और भाई, ये देखो इधर, इधर देखो, ये बताओ डिस्पोजल सत्रह हजार से क्या हो रहा है? डिस्पोजल अकाउंट क्रेडिट, प्रॉफिट और लॉस क्या हो रहा है? डेबिट ना। मुझे खुद बताओ बच्चों, इसका मतलब है डेबिट हो रहा है, एक्सपेंस की नीचे डेबिट वाली है ना, तो ये लॉस है। क्या है लिखो, अगर प्रॉफिट और लॉस डेबिट है तो इसका मतलब ये लॉस है। अगर प्रॉफिट और लॉस डेबिट हो रहा है तो इसका मतलब है ये लॉस है। इसका मतलब ये क्या है? और ब्रैकेट ओपन करो लिखो, ब्रैकेट ओपन करो लिखो, लॉस असल में एक्सपेंस से ज्यादा होने की वजह से आता है। लॉस असल में, बोलो शाबाश, एक्सपेंसेस ज्यादा होने की वजह से आता है। एक्स लॉस असल में एक्सपेंसेस, बोलो शाबाश, ज्यादा होने की वजह से आता है। आगे पूरी बात लिखो, चूंकि एक्सपेंस की नेचर डेबिट है, लिखो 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 शाबाश लिखो, चूंकि एक्सपेंस की नेचर डेबिट है। बच्चों ये बातें अगर हम इंशाल्लाह थोड़ा अंडरस्टैंड कॉन्सेप्चुअली कर गए ना, हमें करेक्शन ऑफ एरर्स में बड़ा फायदा देंगे, क्योंकि मैंने बेस ऐसी ही हमने इंशाल्लाह सेट करनी है जो करेक्शन ऑफ एरर्स में भी ऐसे लिंक करें चीज़ें और ऐसे शॉर्टकट्स लगा के जवाब आए हमारा आया करेगा। एक टॉपिक आता है जी, इम्पैक्ट बताओ जी ग्रॉस प्रॉफिट पे, नेट प्रॉफिट पे, ये चीज़ें आती हैं, उसमें इंशाल्लाह ये दोबारा बात आएगी। लिखो जी, ब्रैकेट में क्या लिखवाया मैंने, एक्स एक्सपेंस की नेचर डेबिट है, और आगे आगे नहीं लिखवाया, एक्सपेंस की नेचर डेबिट है और लॉस एक्सपेंसेस ज्यादा होने की वजह से आता है, ये भी लिखवाया था गुड्डू जी, और लॉस एक्सपेंसेस ज्यादा होने की वजह से आता है, इसलिए इसलिए लॉस की नेचर भी एक्सपेंस वाली बन जाती है, यानी डेबिट, यानी यानी क्या बच्चे बोलो, डेबिट।
नेचर
इसलिए लॉस की नेचर भी बोलो शाबाश एक्सपेंसेस वाली बन जाती है, यानी डेबिट। अब जल्दी से इनकम के बारे में लिखो, शाबाश शाबाश शाबाश, लिखो लिखो, अभी पढ़े हैं दो से तीन चार मिनट हैं, क्लोज हो जाएगा इंशाल्लाह। लिखो जी,
वो घड़ी पीछे।
घड़ी पीछे।
यस सर।
अच्छा इनकम कल खुद लिखा होगे? अच्छा अब एक मिनट देना, सिर्फ एक मिनट और देना, बस एक दो मिनट और देना। जी जी,
सर ये प्रॉफिट एंड लॉस का तीस जून लिखा है, यहाँ पे ईयर एंड नहीं लिखा।
क्योंकि डिस्पोजल इस तारीख पे है ना, डिस्पोजल इस तारीख पे है, ठीक है ना, डिस्पोजल हम इंशाल्लाह इसको वैसे ही क्लोज कर देंगे, हम लिखा ही नहीं करेंगे, तारीख ही नहीं लिखेंगे। ये पहले भी बच्चे सवाल पूछते हैं, हम तारीख लिखेंगे नहीं इधर। अच्छा बच्चों इधर एक मिनट देखो, बस एक मिनट देखो, इधर देखो भाई,
बत्तीस मिनट
एक मिनट बस, दो मिनट भाई इधर देखना एक मिनट। अगर मैं आपसे ये पूछूं, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि ये सर किसी और तरह भी आप हमें जरा प्रूव करवाएं ये बात सही है या नहीं कि ये लॉस है, मुझे बताएं एसेट की कॉस्ट कितनी है एसेट की,
बुक वैल्यू को सेल से कंपेयर कर लेंगे।
और बच्चों क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन कितनी है, यानी बुक वैल्यू कितनी है।
ट्वेंटी नाइन थाउजेंड और इससे मल्टीप्लाई
उनतीस हजार की चीज बिकी कितने की बच्चों, कैश रिसीव कितना हुआ,
बारह हज़ार की। बी पहले से कंप्रोमाइज।
भाईजान इसके साथ करें वर्सेस ये, तो मुझे बताएं लॉस कितने का किताबों में?
यस सर। सेवनटीन थाउजेंड
ये क्या है बच्चों?
लॉस।
यही आपको ये नजर आ रहा है ना इधर।
सही है।
होमवर्क क्या है बच्चों बताओ? रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड वाला सवाल आपने करके आना है, क्वेश्चन नंबर 29, और ये क्वेश्चन नंबर 20 आपने करके आना है बस।
कोई और देना ये।
नहीं, यही यही यही, और कोई सवाल नहीं, वो मैं खुद करवाऊंगा। अल्लाह हाफिज।